Longinus या लोंजाइनस। Longinus इनका ग्रीक नाम है और लोंजाइनस अंग्रेजी में। तो Longinus या लोंजाइनस है, इन्होंने उदात्त नामक सिद्धांत दिया था और इनकी जो विचारधारा है वो बहुत अधिक प्रसिद्धि को प्राप्त हुई थी। लेकिन इनको भी प्रसिद्धि प्राप्त करने में समय लगा था। अब जो बीच के वर्ष है, जैसे इनका समय माना गया है प्रथम शताब्दी या तृतीय शताब्दी, लेकिन प्रथम शताब्दी या तृतीय शताब्दी का व्यक्ति बीच के सालों में कहीं भी इनकी चर्चा नहीं होती है। सीधा पंद्रह के आसपास, पंद्रह में यानी सोलहवीं शताब्दी में जाकर इटली के विचारक रॉबर्टोलो ने इनके पेरिउप्सुस ग्रंथ को प्रकाशित करवाया, तब जाकर ये प्रसिद्धि को प्राप्त करते हैं और इनका जो उदात्त का सिद्धांत है ये बहुत अधिक चर्चा में आ जाता है। तो Longinus कौन है, कहाँ के हैं? इनको इटली के विचारक माना जाता है, इटली के विचारक। प्रथम या तृतीय दोनों में से कोई भी शताब्दी का इनसे संबंध हो सकता है, इसकी कोई प्रामाणिक जानकारी नहीं मिलती। अब भगीरथ मिश्र ने इनके बारे में कहा है कि इनका जो समय है वो ईसा की तीसरी शताब्दी होगा माना जाता है, लेकिन कुछ विद्वान इनको पॉल मीरा की महारानी, पॉल मीरा जो था वहां की महारानी जेवेनियो का मंत्री मानते हैं, जेवेनियो का मंत्री मानते हैं, लेकिन अन्य विद्वान नहीं मानते और अब ये धारणा भी नहीं चलती। लेकिन भगीरथ मिश्र कहते हैं कि कुछ विद्वानों ने ऐसा माना है। तो भगीरथ मिश्र के अनुसार भगीरथ मिश्र कहते हैं कि इनका समय, इनका यानी Longinus का, इनका समय ईसा की तीसरी शताब्दी, तीसरी शताब्दी माना जाता है, माना जाता है। और इसी में आगे वे कहते हैं कि इनको पॉल मीरा के राजकुमार पॉल मीरा के जेवेन्यू जेवेन्यू जो थे, पॉल मीरा की महारानी थी जेवेन्यू, राजकुमार नहीं था, महारानी थी। इनको पॉल मीरा की महारानी की महारानी जेवेनियो का मंत्री माना जाता है, माना जाता है। ये कौन कहते हैं? भगीरथ मिश्र कहते हैं कि माना जाता है कि पॉल मीरा की जो महारानी थी जेवेनियो, उनका ये मंत्री था कौन? Longinus. लेकिन अन्य विद्वान इस बात से सहमत नहीं है, इस बात से सहमत नहीं है। कहने का अर्थ यह है कि भगीरथ मिश्र कहते हैं कि भाई इनको पालमीरा की जो महारानी थी जेवेनियो, उनका मंत्री कुछ लोगों ने बताया है, लेकिन बाकी सब विद्वान इस बात से सहमत नहीं है। इस प्रकार से तो कभी अपने सामने कोई सवाल बन जाए कि पॉल मीरा की महारानी जेवेनियो का मंत्री कौन सा विचारक माना जाता था, तो हमारा उत्तर हो जाएगा Longinus. अब Longinus का जन्म इटली में हुआ था, हमने बात कर ली, जन्म इनका इटली में हुआ था। आज हम इसके मोटे-मोटे परिचय पर बात करेंगे कि किस प्रकार इनकी रचना प्रकाश में आती है, वो प्रसिद्धि प्राप्त करती है, अनेक प्रकार के अनुवाद होते हैं और विभिन्न आलोचक इनके बारे में क्या-क्या बात कहते हैं, किस प्रकार से अरस्तु से और प्लेटो से इनकी तुलना की जाती है, किसके समान माना जाता है, इस पर कुछ बातचीत करते हैं। तो जो Longinus है, इन्होंने पहली या तीसरी शताब्दी में कुछ लिख दिया था, लेकिन उस समय ये बात सामने नहीं आई। इस बात ने प्रसिद्धि प्राप्त की पंद्रह सौ चौवन में इटली के विद्वान थे या विचारक थे रॉबर्टोलो। पंद्रह सौ चौवन में इटली के विद्वान या विचारक, इटली के विचारक रॉबर्टोलो ने लोंगिनुस की रचना, लोंगिनुस ग्रीक भाषा में कहते हैं और अंग्रेजी में लोंजाइनस कहा जाता है। रॉबर्टोलो ने लोंगिनुस की रचना पेरीहुप्सुस पेरीहुप्सुस को प्रकाशित करवाया प्रकाशित करवाया। तो यहाँ पर हम ये बात याद करेंगे कि भाई पंद्रह में किस विचारक ने लोंजाइनस की रचना पेरीहुप्सुस को प्रकाशित करवाया था? रॉबर्टोलो ने। किसने करवाया था? रॉबर्टोलो। रॉबर्टोलो नाम का जो व्यक्ति है उसने पेरीहुप्सुस का प्रकाशन करवाया पंद्रह में। यहाँ पर हमें ये दो बातें याद करनी है क्योंकि इससे पहले किसी भी प्रकार से लोंजाइनस प्रसिद्धि को प्राप्त नहीं हुए थे, उनका नाम ज्यादा नहीं सुना गया था। लेकिन पंद्रह में जैसे ही इटली के विचारक रॉबर्टोलो ने लोंगिनोस के ग्रंथ पेरियोप्सुस को प्रकाशित करवा दिया, वैसे ये रचना प्रकाश में आने लगी और विभिन्न आलोचकों ने इस रचना को पढ़ा पढ़ा, उसके बारे में सुना, किया, बातचीत हुई, तब इसके अनुवाद होने शुरू हुए और इसका जॉन हॉल नाम के व्यक्ति ने अनुवाद किया था। वापस आगे की शताब्दी अपने वाली इधर वर्तमान समय में उन्नीस सौ बावन में of the height of eloquence नाम से, वाग्मिता का प्रकर्ष, या फिर इसका एक अंग्रेजी में अनुवाद हुआ ऑन द सबलाइम नाम से। पहले हुआ था on the on the Sublime या इसे हम कहते हैं उदात्त का उत्कर्ष, उदात्त का उत्कर्ष, ऑन द सबलाइम, उदात्त का उत्कर्ष नाम से इसका अनुवाद हो चुका था, ऑन द सबलाइम नाम से। तो एक तरीके से जो लोंगिनस का सिद्धांत है वो उदात्त का सिद्धांत है और इसका नाम ही उदात्त है, सबलाइम है, पेरीहुप्सुस है। अब पेरीहुप्सुस जो है वो किस प्रकार का ग्रंथ है? एक भाषण शास्त्र माना जाता है। भाषण शास्त्र ये रूप में प्रसिद्ध, भाषण शास्त्र के रूप में प्रसिद्ध था। क्योंकि काव्य शास्त्र, यहाँ पर बात यह है कि हम इनको पढ़ रहे हैं काव्य शास्त्र में, काव्य शास्त्रीय तत्व उदात्त उसका विश्लेषण है, लेकिन यह जो रचना है ये भाषण शास्त्र है। भाषण शास्त्र के रूप में इसका, जिसे रहेटोरिक कहा जाता था, रहे तो रिक, तो रहेटोरिक थी ये रचना, और आज हम इसे काव्य शास्त्रीय विवेचना में पढ़ते हैं। इस प्रकार से Longinus की जो रचना है वो धीरे-धीरे प्रसिद्धि को पाती है और उनमें कुछ कड़ियां जुड़ती जाती है। तो Longinus ने जो भाषण शास्त्र लिखा उसका अनुवाद हुआ ऑन द सबलाइम नाम से, काव्य में उदात्त तत्व नाम से। तो Longinus जो है उनको प्रसिद्धि प्राप्त करने का मुख्य कारण क्या था कि उनकी भाषा शैली जो है वो आकर्षक थी, आकर्षक एवं आलोचना का उत्कर्ष उसमें देखने को मिलता है। तब काफी सारे विद्वानों ने इनको अरस्तु से भी ज्यादा श्रेष्ठ आलोचक कह दिया था। तो ये जो Longinus है ये आलोचना के क्षेत्र में या काव्य शास्त्र के क्षेत्र में अरस्तु के बजाय Longinus अरस्तु की बजाय प्लेटो के ज्यादा निकट रहे, निकट रहे। यानी जिस प्रकार की आलोचनाओं की स्थापना अरस्तु करते हैं उनके जैसी स्थापना न करते हुए Longinus ने प्लेटो के विचारधारा को अपनाना ज्यादा श्रेष्ठ समझा। Longinus से पहले कवि के कुछ कर्तव्य माने जाते थे, कौन-कौन से हैं? Longinus से पहले साहित्य के मोस्टली मोटे मोटे तौर पर तीन उद्देश्य माने जाते तीन उद्देश्य माने जाते थे। लेकिन Longinus ने उन तीन उद्देश्यों में उदात्त को और जोड़ लिया। उदात्त भावना यानी कवि जो लिखता है उसमें श्रेष्ठता होनी चाहिए, वो किसके लिए लिख रहा है, क्यों लिख रहा है, उसका उद्देश्य उदात्त की भावना से जुड़ा होना चाहिए। ये Longinus ने उद्देश्य डाल दिया था। लेकिन पहले तीन उद्देश्य कौन कौन से चल रहे थे? एक था शिक्षा, एक था मनोरंजन और एक था बाध्य करना, किसी भी चीज के लिए बाधित कर देना। या जब राज्य की ज्यादा चलती थी और जो जैसे प्लेटो कहते भी हैं कि जो भी कवि वगैरह लिखते थे वे राज्य से, राज्य के बंधन में बंद करके या राज्य की इच्छा के अनुसार लिखते थे। इस वजह से बाध्य करना भी एक साहित्य का उद्देश्य था। तो सबसे पहला था आह्लादित करना, दूसरा उद्देश्य रहा शिक्षा देना, तीसरा उद्देश्य रहा बाध्य करना, यानी कोई भी राज्य द्वारा बनाए गए नियम, राज्य कोई नियम बना लेता था उनको मान लेना साहित्य का उद्देश्य था। अब साहित्य का तो ये उद्देश्य नहीं होना चाहिए कि राज्य में जो नियम बन रहे हैं उनको माना जाए। साहित्य तो हमेशा जनहित में होना चाहिए, लोक कल्याण में होना चाहिए। ये भावनाएं इन तीनों में ज्यादा नहीं थी। या तो श्रेष्ठ शिक्षा के लिए साहित्य था, या फिर मनोरंजन के लिए था, या फिर तीसरा बाध्य करना जो राज्य से जुड़ा हुआ था। लेकिन Longinus इस क्षेत्र से आगे बढ़ करके उन्होंने क्या किया, उदात्त के तत्वों को या कवि किस प्रेरणा से लिखता है, किस उद्देश्य से लिखता है, उसका समाज में क्या उपयोग है, इस पर Longinus ने सर्वश्रेष्ठ आलोचना प्रस्तुत की थी। अब प्लेटो ने साहित्य को माना, साहित्य को माना, क्या माना था? उत्तेजक। प्लेटो ने साहित्य को उत्तेजक माना। प्लेटो साहित्य को क्या मानते हैं? उत्तेजक। और अरस्तु साहित्य को विरेचक मानते हैं। उत्तेजक यानी प्लेटो ने साहित्य को उत्तेजक क्यों माना था? क्योंकि प्लेटो संपूर्ण कला को ही उत्तेजक मानते थे। पूरी कला और साहित्य किसमें आता है? कला में। उन्होंने कला को ही उत्तेजक माना और इसीलिए उन्होंने साहित्य को भी उत्तेजक मान लिया था। लेकिन अरस्तु क्या मानते हैं साहित्य को?
विरेचक, यानी जो भी हमारे अंदर दबी कुचली भावनाएँ रहती है उनको बाहर निकालने का काम कौन करता है? साहित्य करता है, विरेचन का काम करता है। अर्थात जो भी जितनी भी कुंठित भावनाएँ अंदर रह जाती है उनको बाहर निकालने का काम साहित्य के द्वारा किया जाता है। जैसे कोई ट्रेजेडी हो, अरस्तु कहते हैं कि ट्रेजेडी कोई व्यक्ति देखता है तो उसके साथ कभी घटना के साथ, घटना किसी व्यक्ति के साथ घटी, उसके साथ वो तादात्म्य स्थापित करके और अपना दुख जो उसके अंदर समाया हुआ है वो उस ट्रेजेडी को देखते हुए बाहर निकाल देता है, ऐसा अरस्तु कहते हैं और वे साहित्य को विरेचक मानते हैं। लेकिन Longinus ने साहित्य को क्या माना? Longinus या Longinus ने साहित्य को उदात्त माना, विराट, उदात्त यानी विराट, विराट या बड़े स्वरूप में, यानी कोई भी साहित्य जब लिखा जाता है तो उसका उद्देश्य बहुत बड़ा होता है, समाज का कल्याण, समाज का हित, उससे भी बड़ी जो जितने भी अच्छे अच्छे भाव है वो सारे के सारे साहित्य में समाहित हो जाते हैं, ऐसा Longinus कहते हैं। तो उदात्त को साहित्य साहित्य से जोड़ा किसने? Longinus ने, इसीलिए उनके सिद्धांत का नाम है उदात्त का सिद्धांत। अब Longinus के बारे में कौन विचारक क्या कहता है, इस पर कुछ बात करते हैं। हमने पहले बात की थी कि Longinus कई शताब्दियों तक अंधेरे में रहे, उनके साहित्य को किसी ने पढ़ा या देखा नहीं क्योंकि उनकी रचना कहीं पर छिपी हुई रह गई। और बाद में जब पंद्रह सौ चौवन में इटली के विचारक रोबेर्तोलो ने इनके ग्रंथ पेरिओप्सुस को प्रकाशित करवाया, उसके बाद इसके कई अंग्रेजी अनुवाद हुए, अन्य भाषाओं में भी अनुवाद हुए। तो उसके बाद विचारकों ने इन Longinus के बारे में या इनके सिद्धांत के बारे में क्या-क्या कहा, इस पर हम बात करते हैं। तो सबसे पहली बात तो है कि पेरिओप्सुस जो है वो मोस्ट रूप से किस भाषा में है, मूल रूप से किस भाषा में है? पेरिओप्सुस मूल रूप से ग्रीक भाषा में, ग्रीक या यूनानी भाषा में है।
भाषा में है। अब जो आलोचक है, आधुनिक आलोचक इनके बारे में क्या कहते हैं उस पर कुछ बात करते हैं, फिर इस ग्रंथ में क्या-क्या है उस पर बात करेंगे। तो सेंट्सबरी नाम के, सेंट्सबरी नाम के एक विद्वान है, उन्होंने कहा कि इनका ये जो लोंगिनस है ये तीक्ष्ण प्रतिभा के धनी है, यानी इनकी प्रतिभा बहुत अधिक तेज थी, तीखी थी। लोंगिनस की प्रतिभा तेज और तीखी थी, ऐसा कौन कहते हैं? सेंट्सबरी। और सेंट्सबरी इसके साथ ही साथ कहते हैं कि पेरिहुप्सुस है वो एक विस्मयकारी कृति है, विस्मयकारी यानी आश्चर्य में डालने वाली, कि अरस्तु वगैरह ने ऐसी किसी कृति की रचना नहीं की थी। आज तक हम जिन्हें प्लेटो अरस्तु को मानक मानते आ रहे हैं, उनसे भी श्रेष्ठ, उनसे भी ज्यादा विस्मय में डालने वाली कृति है वो पेरिहुप्सुस है, और वो पूर्ण रूप में हमारे सामने नहीं है। और सेंट्सबरी ने ही लोंगिनस को उत्कर्ष के क्षेत्र में अरस्तु से बड़ा बता दिया, अरस्तु से बड़े हैं। तो तीन बातें सेंट्सबरी ने इनके बारे में कही। सबसे पहली बात तो है लोंगिनस तीक्ष्ण साहित्यिक प्रतिभा से संपन्न लेखक है। फिर जो पेरियोप्सुस है वो विस्मयकारी कृति है, और लोंगिनस के उत्कर्ष का क्षेत्र अरस्तु से बड़ा है। तो हम परिभाषा को लिखते हैं कि लोंगिनस तीक्ष्ण प्रतिभा के धनी है एवं पेरिहुप्सुस विस्मयकारी कृति, पेरिहुप्सुस विस्मयकारी कृति है। सेंट्सबरी लोंगिनस के बारे में कहते हैं कि लोंगिनस तीक्ष्ण प्रतिभा के, यानी तीखी प्रतिभा के, तेज प्रतिभा के, प्रखर प्रतिभा के धनी, और उसके साथ ही साथ उनकी पुस्तक पेरिहुप्सुस विस्मयकारी कृति है, विस्मयकारी कृति। कुछ शब्दों पर हमें ध्यान देना पड़ेगा कि सेंट्सबरी ने लोंगिनस को तीक्ष्ण प्रतिभा का धनी कहा, उसके साथ ही साथ उन्होंने पेरिहुप्सुस को विस्मयकारी कृति कह दिया। अब उसके आगे और अरस्तु से तुलना करते हुए क्या कहते हैं कि ये उत्कर्ष के क्षेत्र में, उत्कर्ष यानी भावों का उत्कर्ष, ये उत्कर्ष के क्षेत्र में अरस्तु से भी बड़े हैं, अरस्तु से भी बड़े हैं। तो सेंट्सबरी की परिभाषा में तीन बातें हमारे सामने आई। Longinus को उन्होंने तीक्ष्ण प्रतिभा का धनी बताया, उसके साथ ही साथ पेरियोप्सुस को विस्मयकारी कृति और अरस्तु से भी उत्कर्ष के क्षेत्र में बड़े बड़े बता दिया किसने? सेंट्सबरी ने। सेंट्सबरी Longinus को तीक्ष्ण प्रतिभा के धनी कहते हैं, पेरियोप्सुस को विस्मयकारी कृति कहते हैं और अरस्तु से भी उनके उत्कर्ष का क्षेत्र बड़ा है, ऐसी बात कहते हैं। अरस्तु से भी बड़े। तीन बातें उन्होंने मोस्ट रूप से कही कि पहली है तीक्ष्ण, दूसरी है पेरियोप्सुस, तीसरी है अरस्तु से भी बड़े व्यक्ति। अगली परिभाषा है एलन टेट की। एलन टेट ने कहा था कि Longinus अपूर्ण होते हुए भी प्रथम साहित्यिक आलोचक है। अब उनको ये क्यों कहना पड़ा? क्यों? क्योंकि जो Longinus की पुस्तक है वो कुछ खंडों में ही मिलती, पूरी की पूरी वो पुस्तक तो मिलती ही नहीं है, केवल इसके साठ पेज ही मिले हैं। हो सकता है कि इसके कुछ और पेजेस रहे हो, ये बड़ा ग्रंथ रहा हो, लेकिन यह जो आज जिस रूप में मौजूद है उसके लिए एलन टेट ने कहा है कि Longinus अपूर्ण होते हुए भी प्रथम साहित्यिक आलोचक है। और उसके ये कहने का कारण ये था कि जो पेरियोप्सुस मिली है वो केवल साठ पेज की लघुकाय करती है और उसमें चवालीस अध्याय है, फोर्टी फोर, चवालीस अध्याय और साठ पेज। एक साइड हम लिखते हैं साठ पेज में चवालीस अध्याय वाली कृति कौन सी है? पेरियोप्सुस। लेखक कौन? Longinus. पेरियोप्सुस इसके लेखक है Longinus. साठ पेज चवालीस अध्याय। इतनी सी कृति मिलने के कारण एलन टेट ने कहा कि Longinus अपूर्ण होते हुए भी प्रथम साहित्यिक आलोचक है। एलन टेट, एलन टेट क्या कहते हैं? Longinus या Longinus अपूर्ण होते हुए, उन्होंने स्वीकार किया है कि ये अपूर्ण है, इनका साहित्य पूर्ण रूप से नहीं मिलता, अपूर्ण होते हुए भी अपूर्ण होते हुए भी प्रथम साहित्यिक आलोचक है। प्रथम साहित्यिक, यहाँ पर ये शब्द इंपॉर्टेंट है, साहित्यिक, साहित्यिक आलोचक है। अब कोई व्यक्ति अपूर्ण है फिर भी प्रथम साहित्यिक आलोचक उसे माना जा रहा है, तो इसका कारण यह है कि इनसे पहले वगैरह ने जो आलोचनाएँ दी थी वे इतनी साहित्यिक नहीं थी। उदात्त वगैरह जो उदात्त है वो एक कवि की विशेषताओं से जुड़ा हुआ पहलू है। इससे पहले विरेचन वगैरह के जो अरस्तु ने सिद्धांत दिए वे इतने साहित्यिक नहीं थे। एलन टेट, टेट के अनुसार ये लोंगिनुस ही अपूर्ण होते हुए भी प्रथम साहित्यिक आलोचक है। लोंगिनुस अपूर्ण होते हुए भी विमसेट एवं क्लिंथ ब्रुक्स, उन्होंने क्या कहा कि पेरीहुप्सुस जो है वो असाधारण लेख है, असाधारण लेख। किसने कहा? विमसेट और क्लिंथ ब्रुक्स। विमसेट एवं क्लिंथ ब्रुक्स कहते हैं कि पेरीहुप्सुस जो है वो असाधारण लेख है। पेरीहुप्सुस असाधारण लेख है। ये किसने कहा? विमसेट एवं क्लिंथ ब्रुक्स ने। विमसेट एवं क्लिंथ ब्रुक्स पेरीहुप्सुस असाधारण लेख है। इसको हमें याद करना है कि पेरीहुप्सुस को असाधारण लेख कौन कहते हैं? विमसेट एवं क्लिंथ ब्रुक्स। अगले विचारक डेविड डचेज। डेविड डचेज है। डेविड डचेज क्या कहते हैं लोंगिनस के बारे में कि साहित्य के संबंध में जो प्रश्न प्लेटो एवं अरस्तु ने उठाए थे, उन प्रश्नों से सर्वथा भिन्न प्रश्न Longinus के थे। यानी साहित्य के क्षेत्र में या साहित्य के उद्देश्य के संबंध में साहित्य क्यों लिखा जाता है, साहित्य की क्या उपयोगिता है, इन सभी बातों पर Longinus की विचार जो है वो प्लेटो एवं अरस्तु से बिल्कुल अलग है। ऐसी बात कौन करते हैं? डेविड डचेस। साहित्य के क्षेत्र में प्लेटो एवं अरस्तु अरस्तु द्वारा उठाए गए प्रश्नों से सर्वथा भिन्न सर्वथा भिन्न प्रश्न Longinus के है, Longinus के है। डेविड डचेस केवल एक ही बात है कि प्लेटो और अरस्तु जिस प्रकार के साहित्य के संबंध में प्रश्न उठाते हैं उनसे सर्वथा भिन्न प्रकार के प्रश्न Longinus के यहाँ उठाए गए। अर्थात साहित्य के उद्देश्य के बारे में पहले उपदेश और शिक्षा की ज्यादा बात होती थी या नैतिकता के बहुत ज्यादा उच्च मानदंडों की बात की प्लेटो ने, और अरस्तु ने उपदेश की बात की थी, शिक्षा की बात की थी, उसकी जगह Longinus ने उदात्त की बात करते हुए नए प्रश्नों को उठाया था। अब स्कॉट जेम्स नाम के एक पाश्चात्य विद्वान है या विचारक है, वो कहते हैं कि Longinus जो है वो प्रथम स्वच्छंदतावादी आलोचक है। स्कॉट जेम्स, स्कॉट जेम्स Longinus के बारे में क्या कहते हैं कि Longinus या लोंजाइनस, लोंजाइनस प्रथम स्वच्छंदतावादी आलोचक है। लोंजाइनस प्रथम स्वच्छंदतावादी आलोचक है। ये किसने कहा? स्कॉट जेम्स ने। स्कॉट जेम्स Longinus को प्रथम स्वच्छंदतावादी आलोचक कहते हैं। ये मुख्य मुख्य अंग्रेजी विचारकों की विचारधाराएं हो गई। उसके बाद डॉक्टर नगेंद्र लोंजाइनस के बारे में क्या कहते हैं उस पर थोड़ी बात करते हैं। नगेंद्र ने पेरियोप्सुस के बारे में कहा है कि पेरियोप्सुस जो है उसमें उदात्त कला की प्रेरक भावना व धारणा का विश्लेषण नहीं, वरन उदात्त शैली के आधार तत्वों का विवेचन है। यानी केवल धारणा और प्रेरणा जो उदात्त की होती है उसके बारे में ही Longinus बात नहीं करते हैं, वरन उदात्त शैली के आधार तत्वों का विवेचन मुख्य रूप से करते हैं। ये किसने कहा? डॉक्टर नगेंद्र। डॉक्टर नगेंद्र जो उदात्त Longinus का मुख्य सिद्धांत है उसके बारे में कहते हैं कि जो उदात्त शैली के आधार तत्व या स्रोत, तत्व का यहाँ अर्थ है जो स्रोत होते हैं उदात्त के, उन स्रोतों के बारे में Longinus ने विशेष रूप से बात की। तो उन्होंने क्या कहा कि उदात्त कला की प्रेरक भावनाओं व धारणाओं का विश्लेषण मात्र ही नहीं है, वरन उदात्त शैली के आधार तत्वों का आधार तत्वों का विवेचन है। किसके बारे में बात हो रही है? पेरिहुप्सुस के बारे में। यहाँ पर पेरिहुप्सुस, पेरिहुप्सुस में पेरीहुप्सुस में उदात्त कला की प्रेरक भावनाओं व धारणाओं का विश्लेषण मात्र ही नहीं, वरन उदात्त शैली के आधार तत्वों का विवेचन है। यहाँ पर जो आधार तत्व शब्द आया है, आधार तत्व, ये आधार तत्व शब्द आया है स्रोतों के लिए। जो पाँच स्रोत माने थे Longinus, पाँच उदात्त के स्रोत माने थे, उन पाँच स्रोतों के लिए आधार तत्वों शब्द का प्रयोग नगेंद्र ने किया है। जो उदात्त विचार है और उद्दाम आवेग है, महान जो विचार और अलंकार, गरिमामय भाषा शैली, इस प्रकार के पाँच स्रोत माने जिस पर हम आगे बात करेंगे, उनके बारे में नगेंद्र कहते हैं कि उन आधार तत्वों का विवेचन करना Longinus का मुख्य उद्देश्य था, न कि केवल प्रेरक भावनाओं का विश्लेषण करना। ये है नगेंद्र के अनुसार परिभाषा। अब हम बात करते हैं कुछ विशेष तथ्यों की जो पेरीहुप्सुस के बारे में या Longinus के बारे में है। आज तो हम Longinus के परिचय के बारे में बात कर रहे हैं, उनके सिद्धांत के बारे में बाद में बात करेंगे। तो पेरीहुप्सुस जो है उसका अंग्रेजी रूपांतर किसने किया था? जॉन हॉल ने। जॉन हॉल ने उन्नीस सौ बावन में of the height of eloquence, या जिसे हिंदी में हम कहते हैं वाग्मिता का प्रकर्ष, इस नाम से जॉन हॉल ने उन्नीस सौ बावन में अनुवाद किया वाग्मिता का प्रकर्ष, यानी वाग्मिता यानी बोलने की हमारी शक्ति, बोलने की शक्ति का सबसे ऊंचाई वाला रूप कौन सा है, है इसके बारे में Longinus ने लिखा और उसी का अनुवाद पेरीहुप्सुस का अनुवाद of the height of eloquence नाम से जॉन हॉल ने उन्नीस सौ बावन में किया। तो ये इस प्रकार है। जॉन हॉल ने बावन में पेरीहुप्सुस का अंग्रेजी अनुवाद, कौन सी भाषा में? अंग्रेजी, अंग्रेजी अनुवाद The height the height of the eloquence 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 यानी वाग्मिता, यानी बोलने का, वाग्मिता का प्रकर्ष, यानी बोलने का सबसे उच्चतम स्तर। क्या हमें बोलना चाहिए, उसका उच्चतम स्तर क्या हो सकता है? The height of the eloquence, या ऑफ आएगा, of the height of the eloquence. इस नाम से पुस्तक लिखी। लिखने वाले कौन थे? उन्नीस सौ बावन में जॉन हॉल। जॉन हॉल ने पेरीहुप्सुस का अनुवाद किया of the height of the eloquence, और इसका हिंदी में नाम हो सकता है वाग्मिता का प्रकर्ष। अब एक और तथ्य है पेरीहुप्सुस के बारे में कि पेरीहुप्सुस जो है वो Longinus ने अपने मित्र पोस्तोमस टेरेंटियस, जो रोम का निवासी था, सॉरी, उसे लिखा। उसे लिखे पत्रों का ही संकलन जो है वो पेरीहुप्सुस में है। Longinus ने अपने मित्र को पत्र लिखे, मित्र का नाम था पोस्तोमस टेरेंटियस, वो रोम के निवासी थे, और उनको जो पत्र लिखे वे बाद में पेरीहुप्सुस नाम से छपकर आ गए, तो वो बन गई बुक। तो ये पत्र शैली में होगा, और पत्र शैली में भी उत्तम पुरुष शैली में। पेरीहुप्सुस पत्र शैली में लिखा गया, और पत्र है तो उत्तम पुरुष शैली होगी, खुद ही लिखेंगे उत्तम पुरुष शैली में अपने मित्र को संबोधित कर रहे हैं और खुद अपने विचार लिख रहे हैं। पेरीहुप्सुस पत्र शैली में लिखा गया। पत्र किसको लिखे थे? Longinus ने अपने मित्र, अपने मित्र पोस्तोमस, पोस्तोमस टेरेंटियस, टेरेंटियस, पोस्तोमस टेरेंटियस नामक रोम निवासी को पत्र लिखे और वे सारे के सारे पत्र एक पुस्तक के रूप में पेरिहुप्सुस नाम से बाद में छप गए। और पत्र था, इस वजह से उत्तम पुरुष शैली में भी ये था। और अब हम अगर बात करें कि भाई जो ये उदात्त है, इस पर Longinus की बात आई कैसे, तो Longinus ने अपने Longinus ने अपने मित्र टेरेंटियस को तो संबोधित किया था, लेकिन कैकिलियस नाम का व्यक्ति था उनके समकालीन, उसने सबसे पहले क्या किया था, उदात्त का निरूपण कर दिया था। और वो उदात्त का जो निरूपण था वो Longinus को दिखाया कि मैंने उदात्त पर इस प्रकार की बातें लिखी। तो वे बातें जब Longinus ने देखी, तब Longinus ने उन बातों में कुछ सुधार किया, उसमें जो त्रुटियां थी उनका शोधन किया। तो त्रुटि शोधन करते करते उन्होंने ये जो अपनी 60 पेज की और 44 अध्याय की जो पुस्तिका पेरियोप्सुस है, वो त्रुटि शोधन करते करते ही पुस्तक के आकार में आ गई। ये है बात कि त्रुटि शोधन कर रहे थे किसका, सर्वप्रथम कैकिलियस नामक व्यक्ति ने उदात्त का निरूपण किया था। सर्वप्रथम कैकिलियस, कैकिलियस नाम के व्यक्ति ने उदात्त का निरूपण किया था। सर्वप्रथम कैकिलियस नाम के व्यक्ति ने उदात्त का निरूपण किया था और वो उदात्त निरूपण उन्होंने Longinus को दिखा दिया। तब Longinus ने उसमें जो त्रुटियां थी उनका शोधन किया। Longinus ने उस निरूपण में त्रुटि शोधन किया और वही त्रुटि शोधन पेरीउपसुस नामक पुस्तक के रूप में है। पेरीउपसुस पुस्तक के आकार में आ जाता है। यानी पेरीउपसुस कैसे लिखी गई? Longinus तो अपना काम कर रहे थे, उतने में उनके पास उदात्त निरूपण नाम का लेख कैकिलियस द्वारा लिखा हुआ आया और उसमें कुछ गलतियां थी, उनमें सुधार करने के लिए उन्होंने कुछ लिखा और वही बाद में पेरीउपसुस नाम से छप करके एक किताब का रूप ले लिया और सर्वश्रेष्ठ आलोचनाओं में से एक ग्रंथ, काव्य शास्त्र का सर्वश्रेष्ठ ग्रंथ बनकर उभरा। जो मूल मू, मूल रूप से क्या था? मूल रूप से ये था भाषण शास्त्र, रहोटेरिक, लेकिन बाद में ये काव्य शास्त्र या आलोच आलोचक जो ग्रंथ है, आलोचक जिन ग्रंथों को श्रेष्ठ मानते हैं उनमें से एक ग्रंथ हो गया पेरीहुपसुस, पेरीहुपसुस। तो अंतिम बात हम इसमें करते हैं कि पेरीहुपसुस जो ग्रंथ है, ग्रंथ में साठ पेज साठ पेज व चवालीस अध्याय ही मिलते हैं, अध्याय मिलते हैं और उसी में उदात्त का निरूपण है, उसी में उदात्त का निरूपण है। और इसमें एक बात और थी कि ये चवालीस अध्याय तो मिलते हैं और कहीं-कहीं इनका सीक्वेंस टूटा, तो जहां सीक्वेंस टूटा है वहां हो सकता है कि ये कुछ और अध्याय भी इसमें रहे होंगे, लेकिन खंडों के रूप में या बाद में जब ये मिला तब हो सकता है कि इसका पूरा जो मूल रूप था वो उपस्थित नहीं था। तो जितना मिला उसके आधार पर इसका अध्ययन हुआ है। और अब हम बात करते हैं इससे जुड़े हुए कुछ प्रश्नों पर। इसमें एक और बात देख लेते हैं कि जो Longinus है उनके लिखने का मुख्य आधार रहा उदात्त। तो ये जो पेरीहुपसुस शब्द है, पेरीहुपसुस, पेरीहुपसुस, इस शब्द का अर्थ ही उदात्त है। अर्थ क्या है? उदात्त या फिर ऊंचाई, उदात्त या ऊंचाई। पेरिहुप्सुस शब्द का अर्थ है उदात्त या ऊंचाई। और इसको लिखने के लिए उन्होंने नैतिक बोध, अंतर्दृष्टि या परिष्कृत जो रुचि और मौलिक चिंतन होता है उस पर ज्यादा बल दिया। उससे पहले अरस्तु वगैरह ने दूसरों के द्वारा जो कुछ लिखा गया था उस पर ज्यादा अध्ययन किया था, लेकिन यहाँ पर इन्होंने उदात्त या अंतर्दृष्टि या मौलिक चिंतन पर ज्यादा बल दिया। सूक्ष्म अंतर्दृष्टि एवं नैतिक बोध जिसके आधार पर साहित्य की रचना होती है, उस बात को ज्यादा महत्व देते हुए लोंजाइनस ने यह ग्रंथ लिखा था। अब हम इसके कुछ प्रश्नों पर बात करते हैं। पहला प्रश्न है, Longinus कौन सी शताब्दी के विचारक है, पहली या तीसरी? हमने बात कर ही ली थी कि भाई पहली या तीसरी शताब्दी दोनों में से एक शताब्दी में Longinus हुए थे। इसका हमें पक्का पता नहीं मिलता है कि ये किसमें हुए थे, पहली में हुए थे या तीसरी में हुए थे। भगीरथ मिश्र ने जरूर लिखा है कि ये तीसरी शताब्दी में थे। अब साहित्य के संबंध में जो प्रश्न अरस्तु व प्लेटो ने नहीं उठाए थे उनसे सर्वथा भिन्न प्रश्न Longinus ने उठाए, यानी उन्होंने जो नहीं उठाए, जो प्रश्न यहाँ नहीं नहीं आएगा, जो प्रश्न अरस्तु व प्लेटो ने उठाए थे उनसे सर्वथा भिन्न प्रश्न Longinus ने उठाए। यह परिभाषा किसने दी? Alan Tate, David Duchess, Saintsbury या फिर Abrams? David Duchess. David Duchess ने ही कहा था कि अरस्तु व प्लेटो से Longinus भिन्न है। डेविड क्या कहता है कि अरस्तु और प्लेटो से Longinus सर्वथा भिन्न है। अब पेरिहुप्सुस ग्रंथ को सर्वप्रथम प्रकाशित किसने करवाया? हमने बात की थी इटली के बड़े विचारक रॉबर्टोलो ने पंद्रह सौ चौवन पंद्रह सौ चौवन में इसे सर्वप्रथम प्रकाशित करवाया था। इटली के थे रॉबर्टोलो, कहाँ के थे? इटली। रॉबर्टोलो इटली के थे। उन्होंने सर्वप्रथम पेरिहुप्सुस को प्रकाशित करवाया था। फिर है of the height of eloquence नाम से अंग्रेजी अनुवाद करने वाले व्यक्ति कौन है? John Hall. John Hall उन्नीस सौ बावन, उन्नीस सौ बावन में जॉन हॉल ने of the height of eloquence नाम से अनुवाद किया।
Longinus द्वारा लिखे गए पत्रों की भाषा कैसी है? जो सबसे पुराने पत्र मिलते हैं उनकी भाषा है ग्रीक। लोंगिनस के पत्रों की या मूल पत्रों की भाषा कौन सी है? ग्रीक। ग्रीक या जिसे हम यूनानी कहते हैं वो लोंगिनस के पत्रों की भाषा है। उदात्त का निरूपण सर्वप्रथम किसने किया? सर्वप्रथम निरूपण किसने किया? अब यहाँ पर नाम ध्यान रखना है, हम उदात्त निरूपण देखते ही सीधा लोंगिनस खुद कर देते हैं, लेकिन यहाँ ये सर्वप्रथम शब्द आया है तो कैकिलियस नाम का एक व्यक्ति था Longinus के समय में, उसने सर्वप्रथम उदात्त का निरूपण किया था और उसमें बहुत ज्यादा त्रुटियां थी। उन त्रुटियों को दूर करने के लिए लोंगिनस ने जो कुछ लिखा वो पेरिओप्सुस नाम से अपने सामने आता है। तो कैकिलियस, उत्तर क्या होगा? कैकिलियस। पेरिओप्सुस शब्द का अर्थ है प्रतिभा, अच्छाई, कविता, ऊंचाई। या तो ऊंचाई होगा या फिर औदात्य होगा। औदात्य, ऊंचाई या औदात्य। पेरिओप्सुस मूल रूप से है, क्या है मूल रूप से? भाषण शास्त्र, जिसे हम रहेटोरिक कहते हैं। भाषण शास्त्र है जिसे हम रहेटोरिक कहते हैं। लोंजाइनस तीक्ष्ण साहित्यिक प्रतिभा के धनी है। लोंजाइनस तीक्ष्ण साहित्यिक प्रतिभा के धनी है। तीक्ष्ण साहित्यिक प्रतिभा सेंट्सबरी, तीक्ष्ण साहित्यिक प्रतिभा सेंट्सबरी। कौन होगा? लोंजाइनस को तीक्ष्ण साहित्यिक प्रतिभा के धनी कौन कहते हैं? सेंट्सबरी। Longinus से पहले कवि के तीन कार्यों में नहीं है। लोंगिनस से पहले कवि के ये साहित्य या फिर साहित्य के तीन उद्देश्य माने गए, आह्लादित करना, शिक्षा देना, बाध्य करना। जो काम कौन करता था? राज्य करता था, और उसी राज्य के आदेशों में आकर कवि भी बाध्य करने का काम करता था। लेकिन उदात्त तत्वों का निरूपण किसने दिया? लोंगिनस ने।